हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू वंदनास फिनॉलेजी ये रिष्टा क्या कहलाता है में लो जी लो आ ही गया लीप और लीप के बाद सबसे पहले देख लो अक्षिरा अभी मन्यू के इस लड़के को जी हाँ दोस्तों ये वही है जिनके बारे में हमने आपको पहले ही बता दिया था ये ही है आक्षिरा और अभी मन्यू का लड़का जिसके मम्मी पापा पात साल बाद अभिनव और आचल कहलाएंगे इस बच्चे का रियल नाम है श्रियांश कौरव और ये ही वो बच्चा हो आचल बन चुकी है नाक में सिंपल सी नोज रिंग उलजी उलजी सी लटें और आखों में खूब सारा काजल लगाकर ये आचल वाला लोग हमें तो बहुत अच्छा लगा अब इनके अभिनव से भी मिल ही लेते हैं ये लीजे पांच साल के बार देखिए किस तरह हमें मिलिये पांच साल के बाद अभिमन्यू कुछ ऐसे दिखेंगे हाला कि अभिमन्यू के लुख में जाधा चेंजिज नहीं हैं आरोही और अभिमन्यू मिलकर नील और आरोही की बेटी को बहुत प्यार देंगे जी हाँ डील और आरोही को फाइनली एक लड़की होगी और वो बहुत प्यारी होगी वो अपने अभिमन्यू पापा को प्यार से पॉपी बुलाएगी और ये प्यारी सी बेटी अभिमन्यू के दिल का टुकडा नहीं बलकि उसका पूरा का पूरा दिल होगी अब बात करते हैं इनके इंट्रडाक्शन का इसा दिखाया जाएगा कि अभिमन्यू जो एक मेडिकल कैम्प में आरोही के साथ बिजी है वहाँ उनको उनकी बेटी का फोन आएगा जिसमें वो कहेगी पॉपी मेरी तब्यत खराब है ये सुनकर बिटिया रानी के पॉपी यानि पापा जी दोड़ कर उसके पास पहुँच जाएंगे उदर अक्षरा की एंट्री कुछ इस तरह दिखाई जाएगी अक्षरा उर्फ आचल के बेटे को एक महले वाला लड़का जोर से पकड़ कर दबा के रखेगा तब आचल कीचन से भागी भागी आएगी और उसको देख कर बोलेगी छोड़ना मत अभी लड़ना आना चाहिए और अपनी गलती पर सौरी बोलना आना चाहिए जाहिर सी बात है अक्षरा उर्फ आचल अपने बच्चे को कुछ ऐसे ट्रेन करेगी जिससे वो बिना किसी की मदद के अपनी हर लड़ाई खुद ही लड़े और सामने वाले का डट कर मुकाबला करे वैसे लिए अक्षरा की जिंदिगी ने उसे इतना कुछ सिखा दिया है जो वो अपने बच्चे को सिखाना चाहती है अक्षरा की जिंदिगी ने उसे हर चीज दिखा दी वो भी उसके मुश्किल से मुश्किल समय में अगर अभिनव ना होता तो अक्षरा का क्या होता उसके इस बच्चे का क्या होता आरोवी को भी ऐसे समय पर अभिमन्यू का साथ मिल गया और आज उसकी बेटी अभिमन्यू का दिल बन चुकी है लीब के बाद वाला ये ट्राक काफी इंट्रेस्टिंग लग रहा है इस सीरिल से चुड़ी हर अपडेट हम आपको देते रहेंगे इसके लिए हमारे चैनल को फॉलोज जरूर कर लीजिये